हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। ये मेरा पहला वीडियो है। इसमें हम फर्स्ट cake है जो fitness freak cake बनाया है। इसमें हमने वन के जी का स्पॉन्ज cake है, जैसा आपने देखा हाइटेड cake है। तो इसमें मैंने दो आ, दो स्पॉन्ज बेक किया है five two fifty two fifty gram के, जो कि हमारा हाफ़ के जी हाफ़ के जी के टू केक्स बनेंगे। तो हम दोनों cake में से थ्री थ्री लेयर्स कट करेंगे। तो देखिए, कटिंग करने के लिए हमको अच्छे से ब्रेड नाइफ की हेल्प से दोनों cake में से हम तीन तीन लेयर कट करेंगे। तो हमको ऊपर हाथ रख के ब्रेड नाइफ को धीरे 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 करके अच्छे से हमको लेयर कट करनी है। उसके बाद हम पानी या उसे पानी से इसको cake को सेक सोक करके व्हिपिंग क्रीम लगाएंगे और उसके बाद हमको उसके ऊपर क्रश लगाएंगे। पाइनएप्पल फ्लेवर का क्रश है, पाइनएप्पल फ्लेवर का cake है तो हम पाइनएप्पल क्रश लगाएंगे, लेकिन हमने इसमें होल फ्रूट क्रश यूज़ किया है। होल फ्रूट क्रश यूज़ करने का मतलब है कि इसमें हमने पाइनएप्पल के चंक्स भी होते हैं। कोई भी आप अगर आप होल फ्रूट क्रश लेते हैं तो उसमें उस पर्टिकुलर फ्रूट्स के चंक्स भी रहते हैं। फिर जब हम cake का मुंह में बाइट लेते हैं तो हमें खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और साथ ही साथ हमको cake की icing करते टाइम हमको साइड वॉल्स जो होती हैं उनको भी कवर करते रहना चाहिए। उससे क्या होता है, जब भी हमारा cake जब फाइनल लुक में आता है तो एक साइड लुढ़का हुआ टेढ़ा मेढ़ा नहीं दिखता है। तो बाद में जो हमें फाइनल cake मिलेगा वो एकदम हमको ऊपर से फ्लैट सरफेस का मिलेगा। इसलिए हमें side layer siding side wall को कवर करना बहुत ज़रूरी है। फिर हमने नेक्स्ट लेयर रखा, फिर वापस से वही प्रोसेस दोहराएंगे। फिर पानी से सोकिंग किया, क्रीम लगाएंगे, व्हिपिंग क्रीम को फ्लैट करेंगे। जब भी हमको icing कर रहे हैं, जो भी लेयर हम कर रहे हैं उसको फ्लैट करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम फ्लैट नहीं करेंगे सरफेस को तो हमारा cake कभी भी ऊपर से फ्लैट नहीं, अनइवन दिखेगा, तो वो देखने में अच्छा नहीं लगता है। उसके बाद हमने अगेन क्रश लगाया, जैसे होल फ्रूट क्रश है तो आप देख सकते हैं पाइनएप्पल के छोटे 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 उसमें चंक्स दिख रहे हैं, जो कि बाइट लेते टाइम बहुत ही टेस्टी लगते हैं। हम अगेन दूसरी लेयर रखेंगे cake पे, फिर से वही प्रोसेस दोहराएंगे। हम साइड वॉल को पहले कवर करेंगे। साइड वॉल को जैसे ही हम कवर कर लेते हैं ना, तो cake को एक ऐसा लगता है कि परफेक्ट ढांचा मिलता जा रहा है। तो जब हम cake की icing भी करते हैं ना तो हमारा cake इधर उधर फिसलता नहीं है। फिर उसके बाद हम पानी से सोकिंग करेंगे। पानी से सोकिंग करना cake का बहुत ज़रूरी है। जितनी ज़्यादा अच्छे से आप सोकिंग करेंगे उतना cake आपको खाने में अच्छा लगेगा, ड्राई फील नहीं होगा। और जब आपका cake फिनिशिंग करके जब आप रख देंगे तो उसका बाहर से उसकी जो क्रीम मॉइस्चर ऑब्जर्व करती है तो क्रीम चटकने लगती है, तो वो नहीं होगा। उससे क्या होगा, आपको cake खाने में भी टेस्टी लगेगा। उसके बाद अगेन हमने पानी से सोकिंग करने के बाद क्रीम लगाएंगे। ये प्रोसेस हमको हमारे छः लेयर है तो छः लेयर के बीच में हमको हर लेयर में इवन क्रीम लगानी है, फिर उसके बाद क्रश लगाना है। अगर आप पाइनएप्पल का सिंपल क्रश यूज़ कर रहे हैं तो फिर आपको उसके अंदर पाइनएप्पल के चंक्स डालने चाहिए। अगर हम बाइट लेते हैं तो अगर हम सिंपल क्रश यूज़ करते हैं तो उतना टेस्टी नहीं लगता है। और ये डिपेंड करता है कि आप किस कितना चार्ज कर रहे हैं। अगर आप, आपके कस्टमर से आप अच्छा चार्ज कर रहे हैं तो आपको होल फ्रूट क्रश यूज़ करना चाहिए। अगर आप ऐसे ही नॉर्मल चार्ज कर रहे हैं बेकरी की रेट में तो आप सिंपल क्रश से भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन सिंपल क्रश का यूज़ करना और होल फ्रूट क्रश यूज़ करना दोनों का जो टेस्ट रहता है उसमें बहुत अंतर रहता है। और देखिए हमने ये फाइनल लेयर है, इसमें हमने फिर से हम इसको पानी से अच्छे से पूरा सोक करेंगे। पानी का जितने अच्छे से सोक करेंगे उतना अच्छा cake हमारा मॉइस्ट बना रहेगा। उसमें cake में बाहर से क्रैक्स नहीं आएंगे जब हम इसको फ्रीजर में फ्रिज करेंगे, सॉरी फ्रिज में जब हम फ्रिज करने के लिए रखेंगे तो इसमें क्रैक्स नहीं आएंगे। अदरवाइज़ अगर हमने अच्छे से सोकिंग नहीं करेंगे और cake को हम फ्रिज में रखेंगे तो हम जब बाहर देखेंगे एक घंटे बाद, दो घंटे बाद, तो हमारे बाहर से क्रीम क्या होगी, चटकने लगेगी, तो वो देखने में अच्छा नहीं लगेगा। और ये cake हम क्या कर रहे हैं, एक बार हम क्रम कोटिंग करेंगे। क्रम कोटिंग मतलब होता है cake को पतली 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 क्रीम से एक बार हम फिनिशिंग दे लेंगे वाइट क्रीम से। फिर क्योंकि अगर क्रम कोट नहीं करेंगे तो अगर हम फाइनल icing कर देंगे तो जो भी cake, जो भी हमारे स्पॉन्ज के जो भी छोटे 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 पार्टिकल्स रहते हैं तो वो हमारे क्रीम में मिक्स हो जाते हैं। तो जब हम, हम फाइनल icing कर देंगे एक, एक ही बार में तो वो देखने में इतना अच्छा लुक नहीं आएगा। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, पाइपिंग बैग में हम जो भी आपको कलर का क्रीम बनाना है उसको पाइपिंग बैग में भर के अगर हम icing करते हैं तो उससे हमारे जो cake पे फिनिशिंग आती है तो वो इवन आती है। अगर हम स्पैचुला की वजह से, नाइफ़ की वजह से अगर हम क्रीम लगाते हैं तो कहीं पे ज़्यादा लग जाती है, कहीं पे मोटी लगती है, कहीं पे पतली लगती है, तो वो अच्छे से फिनिशिंग देने में भी नहीं आता है और हमको देखने मतलब टाइम भी ज़्यादा लगता है। लेकिन अगर हम पाइपिंग बैग की मदद से अगर हम क्रीम लगाते हैं तो हमारा क्या होता है, cake की फिनिशिंग भी अच्छी आती है और cake भी, क्रीम भी इवन लगती है। और टॉप अभी हमने साइड वॉल्स को कवर किया है, हमने टॉप पे क्रीम लगाया, फिर हमने स्पैचुला वो सॉरी स्क्रैपर लेके पूरा साइड्स को अच्छे से क्लीन करेंगे। और जब तक आपका cake अच्छे से क्लीन ना हो जाए आप बार बार कहना स्क्रैपर से क्लीन करते रहिए। ये देख सकते हैं आप, जैसे मुझे लगा कि साइड में यहाँ पे स्क्रैपर से करते हैं क्रीम कम है तो हमने नाइफ़ लेके उस जगह को क्रीम से फिल करेंगे। ऊपर जहाँ भी क्रीम कम दिख रही है तो वहाँ पे भी क्रीम लगाएंगे, टॉप पर भी। फिर बाद में हम वापस से स्क्रैपर लेके अच्छे से साइड वॉल्स को क्लीन करेंगे। जब तक आपका cake क्लीन ना हो जाए तब तक आपको बार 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 करते रहना चाहिए, क्योंकि अगर cake का जो फाइनल लुक है, अगर आपका cake की फिनिशिंग अच्छी नहीं होगी, cake का लुक अच्छा नहीं आएगा तो देखने में भी किसी को, जब हम कस्टमर भी हमारा खुश नहीं होगा। तो इसलिए हमें cake का इस, उसका cake का फिनिशिंग देना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए अगर अगेन हमने स्क्रैपर लिया है, अगेन हम स्क्रैपर को धीरे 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 साइड वॉल पे घुमाएँगे स्पीडली। अगर आपको हैबिट है तो आप स्पीडली कर सकते हैं, लेकिन अगर आप न्यू बिगिनर हैं तो स्लोली स्लोली अपने आ, इसको टर्न टेबल को रोटेट करेंगे और स्क्रैपर को उससे धीरे धीरे घुमाएँगे। देख सकते हैं साइड वॉल एकदम से क्लीन हो गई है। अब हम क्या करेंगे, अपना पैलेट नाइफ को क्लीन करेंगे और अब ऊपर से जितना भी टॉप सरफेस है उसको अच्छे से क्लीन करने की कोशिश करेंगे। और जब तक आपका टॉप सरफेस क्लीन ना हो जाए, आपको आपको पैलेट नाइफ को उस पर से स्ट्रेट करके निकालना है, फिर क्लीन करना है, फिर नाइफ को लगाना है, फिर उसको क्रीम को क्लीन करना है, फिर वापस से जब तक आपका, जब तक आपको मन चाहा नहीं मिले तब तक आपको बार बार ये प्रोसेस रिपीट करना पड़ेगा, है ना। इसमें आपको हो सकता है स्टार्टिंग में आपको फाइव मिनट भी लगे, टेन मिनट्स भी लगे, कभी कभी हाफ एन आवर भी लग जाता है, लेकिन आपको जितना अच्छा, जितना ज़्यादा टाइम देंगे एक बार इसको फिनिशिंग लाने में, उतना ही आपका cake का लुक अच्छा आएगा। ये देखिए अब धीरे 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 बार बार करने से मेरे cake का कितना अच्छा फिनिशिंग आया है। ये करना हमको बहुत ज़रूरी है। अभी भी मुझे लगा कि नहीं टॉप सरफेस रह गया है तो मैंने वापस से नाइफ़ को लेके वापस से इसको हम क्लीन करेंगे। ये जैसा कि है कि अभी हमने इसका सेमी फोंडेंट cake था, जैसे अब इसके लिए हमने पहले इसका cake का व्हिपिंग क्रीम से इसको icing कर लिया है। व्हिपिंग क्रीम से icing करने के बाद इसका जो फाइनल cake है वो fitness freak cake था। तो fitness freak cake के लिए जितने भी इसके स्ट्रक्चर्स थे, semifondantcake था, तो semifondant की जो भी स्ट्रक्चर्स थे वो मैंने बना के रख लिए हैं। वो इस पर हम जैसे fitness freak है तो इसमें योगा मैट है, स्किपिंग रोप है, जो भी आपको लगता है, और जैसे फ्रूट्स हैं, वाटर बोतल है, डम्बल्स हैं, वो छोटे-छोटे मैंने सब बना के रखे हैं। देखिए cake देखने में कितना सुंदर लग रहा है, अट्रैक्टिव लग रहा है। और जब भी ध्यान रखिए, जब भी आप semifondantcake बनाएं तो cake डिलीवरी के टाइम ही ये सब लगाएं। Thank you for watching my video.